जय जीवदानी। आज का दिन बहुत शुभ है। मैं Kaamini Khanna, beauty with astrology की फाउंडर, आपका इस शुभ दिन पर स्वागत करती हूँ। आप सबसे नम्र निवेदन है कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होकर ऊपर बेल बटन आएगा, उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुँचती रहेंगी। मैं जो राशिफल बताती हूँ वो लग्न के अनुसार है और जिन लोगों को कंसल्टेंसी चाहिए उनके लिए मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। चलिए जानते हैं आज का पंचांग। आज 8 अगस्त 2022, चंद्रमा वृश्चिक राशि में दोपहर दो बज के छत्तीस मिनट तक, उसके बाद धनु राशि में नक्षत्र है ज्येष्ठा, बुध का नक्षत्र दोपहर दो बज के छत्तीस मिनट तक, उसके बाद केतु का नक्षत्र मूला। पुत्रदा एकादशी है आज, श्रावणी सोमवार है महाराष्ट्र में जो मनाया जाएगा, और तिल चढ़ेंगे शिव जी को एक मुट्ठी आज। शुक्र कर्क राशि में प्रवेश कर गए थे सात तारीख को। हम जानेंगे मेष से लेकर मीन राशि पर इसका तीन चरणों में क्या प्रभाव पड़ेगा। मेष राशि, शुक्र आपके बैठे हैं इन दिनों कर्क राशि में। आपके घर की साज सज्जा रेनोवेशन पे आपका अंधाधुंध खर्चा ना हो जाए, इसका ध्यान रखिए। शुक्र यहाँ पर अस्वस्थ हैं तो माता की तबीयत का भी ध्यान रखिए, घर के सुख सुविधा का ध्यान रखिए, अपने वाहन वगैरह का भी ध्यान रखिए। वृषभ राशि, आपके लग्नेश हैं शुक्र, जाकर तृतीय भाव में बैठेंगे, जमेंगे तो आपकी यात्राओं में आप खोजेंगे कि आपके मीडिया और आर्ट से रिलेटेड काम हो जाए। आपके छोटे भाई बहनों की तबीयत ठीक रहे इसका भी ध्यान रखना है, उनको भी साथ रखना है। और अपने उत्साह उमंग में कोई कमी हो आपकी तो आप कर सकते हैं महालक्ष्मी की आराधना। मिथुन राशि, शुक्र के कर्क राशि में बैठने से आपके परिवार में थोड़ा सा मतभेद हो सकता है। आपको संचित धन नहीं करना है, आपको धन उड़ाना है, आपको एंजॉयमेंट करानी है परिवार को और उनको नहीं करनी है। मतभेद ना करें, अपना धन संचित करें। कर्क राशि, आपके लिए लग्न में शुक्र आना मतलब आपका विरोधी ग्रह है, लेकिन लाभ स्थान का स्वामी है तो आपको पैसे देता है, आपको कई प्रकार की सुख सुविधा उत्पन्न करनी है अपने घर, लेकिन उसके लिए अंधाधुंध खर्च न करें और अपनी तबीयत का ध्यान रखें। सिंह राशि, द्वादश भाव में शुक्र बली होते हैं, लेकिन कर्क राशि कमजोर हो जाती है। यहाँ पर प्रेम संबंधों में बाधा ना आए, आपके किसी प्रकार से अंधाधुंध खर्चे ना हो, विदेश रिलेटेड काम अच्छे हों, ये भी आपको ध्यान रखना है। कन्या राशि, आपके कई सारे काम जिसमें पैतृक संपत्ति से रिलेटेड विवाद, केसेस वगैरह शामिल थे, तो सोच समझ के एमिकेबली ख़त्म करके बातों को ख़त्म कीजिए। साथ साथ ये भी ध्यान रखिए कि आपके इन दिनों जो व्यवहार चल रहे हैं पैसा आने के लिए, वो अच्छे रूप से हों, उसमें कोई बाधा ना आए। बोलने का मतलब है। तुला राशि, शुक्र कर्क राशि में प्रवेश करेंगे तो आपको अपने कार्यों के विषय में सजग होना पड़ेगा। मीडिया से रिलेटेड, आर्ट से रिलेटेड, धन से रिलेटेड अगर आप कोई सीए हैं, पैसे का व्यवहार करना है तो संभल के कीजिए, पैसा उड़ाइएगा मत। वृश्चिक राशि, आपके लिए शुक्र का कर्क राशि में आना मतलब आपके मीडिया और आर्ट से रिलेटेड कामों में वृद्धि, आपकी खूबसूरती से रिलेटेड कामों में वृद्धि, और इसके लिए आपको सजग होकर करना पड़ेगा व्यवहार। ये नहीं कि आप बहुत ज़्यादा धन खर्चा करते हैं और फिर पछताएं। धनु राशि, तबीयत अच्छी रखें, कोई जननेंद्रियों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, स्त्रियों में माहवारी, ओवरीज, यूट्रस से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो संभल के रहें और किसी भी बात की ज़्यादा चिंता होती है तो डॉक्टरी सलाह लें। व्यावसायिक पार्टनर और विवाहित जीवन के पार्टनर के साथ भी प्यार बना के रखें। मकर राशि, मकर राशि के लिए आपके लिए अब देखिए कि शुक्र सप्तम भाव में आए, वैसे तो स्थान बली हो गए, आपके कई सारे काम बना देंगे, आपके विवाहित जीवन में आपको सपोर्ट तो देंगे, लेकिन कहीं पर कोई अनबन है, इसको आप दूर कीजिए प्यार से, और कई बातें सॉर्टेड हो जाती हैं अगर बात अच्छे से की जाए। आपकी पब्लिक इमेज बिगड़े ना, इसका भी ध्यान रखिएगा। कुंभ राशि, विरोधी उठ खड़े ना हो और आपको किसी भी बात की तकलीफ ना दें, इस बात का ध्यान आपको रखना है। लोन्स वगैरह सुचारू रूप से आते रहें, इसलिए मेहनत बढ़ा दीजिए और मामा पक्ष के साथ बिल्कुल ना बिगाड़ें। मीन राशि, आपके बच्चों के साथ आपकी अनबन ना हो, आपके लिए किसी भी प्रकार से ऐसा काम ना हो जिसमें मित्रता को आघात पहुंचे, आपके मित्रों को आघात पहुंचे आपकी बातों से, उनके साथ बना के रखें। अपनी अध्ययन पढ़ाई, बच्चों की अध्ययन पढ़ाई संभल के करें, किसी भी प्रकार का व्यत्यय या विलासिता की ओर दिमाग ना जाए, नहीं तो सब काम बीच में छूट जाएंगे। मैं kaaminikhanna बता रही थी, मैं इससे लेके मीन राशि पर शुक्र के कर्क राशि में आने का प्रभाव। शुक्र कर्क राशि में वैसे महालक्ष्मी योग बनाते हैं, धन कमाने की पूरी कोशिश कीजिए। कैसा रहेगा आज का दिन, सुनते रहेंगे आप मेरी यानी kaaminikhanna के साथ, only on Beauty with Astrology, Monday to Friday. जिन लोगों को कंसल्टेंसी चाहिए उनके लिए मैं एक बार WhatsApp नंबर दोहरा देती हूँ, eight three six nine double five double nine two nine. Number एक बार फिर दोहराती हूँ, eight three six nine double five double nine two nine. आपका आज का दिन मंगलमय हो, अत्यंत शुभ हो।